तो जो मेरे दोस्त शर्मा जी हैं वो दिन में 10-15 बार अपने मोबाइल फ़ोन से फ़ोटो खींचते हैं और अपने कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करते हैं और इसमें उनको बहुत सारा समय लग जाता है। या तो वो जीमेल का इस्तेमाल करते हैं या फिर वो व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, जिससे एक नुकसान होता है कि पहले फ़ाइल व्हाट्सएप पे अपलोड होती है, उसके बाद कंप्यूटर में डाउनलोड होती है। और इसे एक ख़तरा और भी है कि व्हाट्सएप के सर्वर पर वो जो डेटा अपलोड किया गया है, आप कोई भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट जो अपलोड कर रहे हैं उसके सर्वर पर चला जाता है। तो इस वीडियो में ऐसे दो ज़बरदस्त एप्लीकेशन आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप विंडोज़ इलेवन इस्तेमाल कर रहे हैं या विंडोज़ टेन इस्तेमाल कर रहे हैं तो कैसे आप अपने काम को बहुत जल्दी से कर सकते हैं। ये जो एप्लीकेशन है ये आपके कंप्यूटर में ज़रूर होनी चाहिए। तो मान लीजिए आपने अपने फ़ोन में कोई फ़ोटो खींचा है, मैं आपको गैलरी में दिखा देता हूँ। जैसे ये फ़ोटो मैंने अभी अभी अपने फ़ोन से खींचा है, एक ये फ़ोटो लिया है, एक ये फ़ोटो लिया है। अब ये फ़ोटो आपको अपने कंप्यूटर में साथ के साथ भेजना है, तब आपको क्या करना होगा, एक छोटा सा एप्लीकेशन है जिसे हम प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे। इस एप्लीकेशन का नाम है स्नैप ड्रॉप फॉर एंड्रॉयड। अगर ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लेते हैं तो भी ठीक है, अगर नहीं करते हैं तो आप स्नैप ड्रॉप डॉट नेट को अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लीजिए। तो फिलहाल के लिए एप्लीकेशन हमने डाउनलोड कर लिया है, इसे हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो ब्राउज़र पे भी आपको सेम यही दिखाई देगा और एप्लीकेशन आप ओपन करेंगे तब भी आपको यही इंटरफेस दिखाई देगा। अब देखो इससे डेटा ट्रांसफ़र करना कितना आसान है। हमने अपने कंप्यूटर में भी यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैंने एक शॉर्टकट बनाया हुआ है अपने डेस्कटॉप पे। ये आप शॉर्टकट देख रहे हो स्नैप ड्रॉप के नाम से है, और ये मैं आपको बताऊंगा कि आपको बनाना कैसे है। तो जैसे मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा तो मेरे ब्राउज़र में स्नैप ड्रॉप की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे एक आइकन मेरे फ़ोन पे आपको दिखाई दे रहा होगा और एक आइकन मेरे डेस्कटॉप पे आपको दिख रहा होगा। अब इस आइकन पर टैप करने के साथ में ही मैं साथ के साथ कोई भी इमेज जो मैंने अपने फ़ोन से खींची है उसको मैं साथ के साथ ट्रांसफ़र करूंगा और ये पीयर टू पीयर ट्रांसफ़र होगा। पी टू पी नेटवर्क के बारे में मैं आपको साथ के साथ बताता चलता हूँ कि जब आप, आप सेम वाईफाई यूज़ करते हैं और उस समय आप कोई नेटवर्क बनाकर उससे इमेज ट्रांसफ़र करते हैं तो यहाँ पे फ़ोन और मेरा कंप्यूटर दोनों खुद में एक सर्वर होते हैं। तो जो डेटा है वो थर्ड पार्टी ऐप या थर्ड पार्टी सर्वर पे ट्रांसफ़र नहीं होता है, साथ के साथ आपके फ़ोन से आपके कंप्यूटर पे और कंप्यूटर से फ़ोन पे ट्रांसफ़र होता है। तो ट्रांसफ़र करना कितना आसान है, चलिए दिखा देता हूँ। यहाँ पे आइकन पे आपको टैप करना है। यहाँ तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, कैमरा, कैमरा कैमकॉर्डर और फाइल्स का। तो आप साथ के साथ फोटो खींच के भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर फाइल के ऑप्शन पे चले जाइए। फाइल में वो इमेज आपको केवल सेलेक्ट करनी है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर देखिए रियल टाइम में आप देख रहे होंगे कि इमेज यहाँ पे ट्रांसफ़र हो गई है। अब सिंपल आपको इमेज अपने कंप्यूटर में यहाँ से सेव कर लेनी है, देखिए इस तरह से। अब अगर कंप्यूटर से कोई इमेज आपको अपने फ़ोन में ट्रांसफ़र करनी है तो यहाँ पे एक आइकन आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इससे आपका जो ब्राउज़र है वो ओपन हो जाएगा और कंप्यूटर से भी कोई भी इमेज, जैसे ये मैंगो वाला जो इमेज है ये मैं ले लेता हूँ, एक सेकंड के अंदर आपके फ़ोन में यहाँ पे आ जाएगा। तो है ना कितना आसान इस इमेज को साथ के साथ आपके कंप्यूटर से फ़ोन में और फ़ोन से कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना। अब ये जो डेस्कटॉप पे मैंने जो शॉर्टकट बनाया है वो मैं आपको बनाना सिखा देता हूँ। डेस्कटॉप पे किसी भी वेबसाइट का शॉर्टकट बनाना बहुत आसान है। सिंपल आपको क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है, न्यू पे जाना है, शॉर्टकट पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे उस वेबसाइट का वेब एड्रेस डाल देना है। तो मैंने वेब एड्रेस पहले से कॉपी किया हुआ है, मैंने यहाँ पे लिखा है H T T P S slash snapdrop dot net और यहाँ से इसको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे भी यदि आप चाहें तो इसको एक नाम दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वही यू आर एल को पेस्ट कर दूंगा, ये हटा दूंगा इधर से और इसको यहाँ से फिनिश कर दूंगा। देखिए अब क्योंकि पहले से शॉर्टकट बना हुआ था वो रिप्लेस करने के लिए बोल रहा था, यहाँ पे ये शॉर्टकट आ गया है। अब जैसे आप इसे डबल क्लिक करेंगे तो जो ब्राउज़र है वो ओपन हो जाएगा और बहुत आसानी के साथ में आप अपने फ़ोन में या कंप्यूटर में या आपके ऑफिस में एक से ज़्यादा कंप्यूटर लगे हुए हैं, आप डेटा को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पाँच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुंच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं
जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर।
अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। तो अगली जिस एप्लीकेशन के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है इरफान व्यू, और ये एप्लीकेशन भी आपके कंप्यूटर में होनी चाहिए। ये जो एप्लीकेशन है ये अभी से नहीं है, विंडोज़ एक्सपी के टाइम से है और दिन पर दिन बेस्ट बनती जा रही है। अगर आपको फोटोशॉप नहीं चलाना आता है और इमेज में छोटे मोटे एडिटिंग आपको करनी है, उसके अलावा भी कुछ पावरफुल चीज़ें ऐसी हैं जो software को यूनिक बनाती हैं। अब इस वेबसाइट पे आप चले जाएंगे जिसका नाम है इरफान व्यू डॉट कॉम और यहाँ पे आपके कंप्यूटर के हिसाब से जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, थर्टी टू बिट है तो थर्टी टू बिट आप डाउनलोड कर लीजिए, सिक्सटी फोर बिट है तो सिक्सटी फोर बिट आप डाउनलोड कर लीजिए।
जैसे ही डाउनलोड आप करेंगे तो आपके डेस्कटॉप पे एक ये आइकन आपको मिल जाएगा। एक कैट है जो लेटी हुई है, आइकन कुछ अजीब सा है इसका। इस पर आपको डबल क्लिक करना है और इस तरह का एक विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब देखिए मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, कुछ चीज़ें मैं इसमें आपको करके दिखाऊंगा जो कि बहुत क्विकली हो जाती हैं, जिसकी वजह से ये एप्लीकेशन आपके कंप्यूटर में होना चाहिए। मान लीजिए मेरे पास दो आईडी कार्ड हैं और वो आईडी कार्ड मुझे ज्वाइन कराने हैं, तो आप फोटोशॉप में जाएंगे, उसका एक फ्रंट पार्ट आप लेंगे, फिर बैक पार्ट लेंगे, तब एक इमेज आप बना पाएंगे। इससे इस तरह की इमेजेस बनाना बहुत आसान है। आपको सिर्फ इमेज पे जाना है और यहाँ पे मर्ज इमेज का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे डायरेक्शन के, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। अब अगर आपको एक कार्ड ऊपर रखना है, एक नीचे रखना है, तो वर्टिकल को सेलेक्ट कर लीजिए, ऐड इमेज के ऑप्शन पे जाइए एंड यहाँ से मैं यहाँ पे जो मेरे कार्ड थे, जो दोनों मैंने फ़ोटो खींचा था अपने फ़ोन से, उनको मैं ले लेता हूँ, फ्रंट पार्ट फिर बैक पार्ट, और इसे ओपन करूँगा, ठीक है। और इसके बाद सिंपल मुझे यहाँ से क्रिएट इमेज पे क्लिक करना है। आप देखेंगे दोनों इमेजेस एक ही पेज पे आ जाएंगी और आप इसे बड़े आसानी के साथ में कहीं पर भी सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको यहाँ पे सेव एज ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे आपको बहुत सारे फॉर्मेट मिल जाएंगे जिसके अंदर आप इस इमेज को सेव कर सकते हैं। अगर इस इमेज को आप रीसाइज़ करना चाहते हैं, आपकी इमेज किसी और साइज़ की है और आप इस इमेज को रीसाइज़ करना चाह रहे हैं, तो सिंपल इमेज के ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा रीसाइज़ और रीसेंपल का, इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ आपको बहुत सारे साइज़ मिल जाएंगे। मान लीजिए ये जो यूनिट्स हैं वो पिक्सल में दिए गए हैं, अब आपको सेंटीमीटर में लेने हैं और इसका साइज़ बदलना है तो आप यहाँ से बदल सकते हैं और इंचज़ में अगर साइज़ बदलना है तो आप बदल सकते हैं। इमेज को कंप्रेस करने के लिए आप यहाँ से कोई भी एक साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं और इमेज को बड़े आसानी के साथ में कंप्रेस कर सकते हैं। इमेज के डीपीआई बदलने के लिए आप यहाँ से इमेज के डीपीआई बदल सकते हैं। और यही नहीं, इसके अलावा इरफान व्यू के अंदर बहुत सारे ऑप्शन ऐसे दिए गए हैं जो आपको फोटोशॉप जैसे software के अंदर मिलेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, आप कैनवास को चेंज कर सकते हैं, शेडो ऐड करा सकते हैं, बॉर्डर और फ्रेम ऐड करा सकते हैं। इसके बाद इस इमेज को ग्रे स्केल में कन्वर्ट कर सकते हैं, नेगेटिव में कन्वर्ट कर सकते हैं, कलर करेक्शंस आप यहाँ पे कर सकते हैं, किसी कलर को रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ इमेज के अंदर आप शार्पन दे सकते हैं, रेड आई करेक्शंस कर सकते हैं और इसके अलावा बहुत सारे जो इफेक्ट हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं। सो इरफान व्यू के ऊपर एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो भी बन सकता है। यदि आप चाहें इस software को और आप समझना चाह रहे हैं तो एक अलग से एक वीडियो बन सकता है जिसके अंदर बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में बताए जा सकते हैं। फिलहाल के लिए अगर ये software आप अपने कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपके बहुत सारे काम बड़े आसानी के साथ में किए जा सकते हैं। सो आशा करता हूँ कि ये जो वीडियो है ये आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो के बारे में आपके क्या विचार हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।